आज मैं आप सभी के लिए bache hue chawal की बिल्कुल ही नए तरीके की सुपर टेस्टी recipe शेयर करने जा रही हूँ। यकीन माने फ्रेंड्स, एक बार अगर आप इस recipe को बना लोगे, हर बार आप चावल बढ़ाकर बनाना पसंद करोगे सिर्फ और सिर्फ इस recipe के लिए। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो please please like share and subscribe my channel. सबसे पहले गैस पर एक कढ़ाई रखना है, उसके बाद हमें कढ़ाई में ऑयल को डालना है। मैंने फोर टेबल स्पून ऑयल लिया है। आप recipe की क्वांटिटी के हिसाब से बढ़ा घटा सकते हो। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म होने के बाद हमें उसमें मसाले को ऐड कर देना है। हमें मसाले को कंटिन्यू चलाते हुए हाई फ्लेम पर भूनते रहना है। कुकिंग फास्ट करने के लिए हम इसी स्टेज पर स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर देंगे। नमक डालने के बाद हम इसी स्टेज पर हल्दी भी ऐड कर देंगे। हल्दी डालने से हमें पता चलेगा हमारा मसाला अच्छी तरीके से भुन गया या इसे अभी और भूनना है। जिस तरीके से आप देख रहे हो उसी तरीके से आपको कंटिन्यू पाँच से दस मिनट मसाले को अच्छी तरीके से भूनते रहना है। आप अच्छी तरीके से मसाले को भूनोगे तभी हमारी recipe बिल्कुल ही परफेक्ट बन के रेडी होगी। मसाला हमारा बहुत अच्छी तरीके से भुन चुका है। मसाले को भूनते ही हम इसमें एग को डाल देंगे। एग को डालने के बाद हमें अच्छी तरीके से भूनना है ताकि हमारे एग का कच्चापन चला जाए। हमें एग को अच्छी तरीके से फेंटते हुए भूनना है ताकि मसाला और एग अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। कंटिन्यू हमें तीन से चार मिनट भूनते रहना है, बिल्कुल भी हाथ को नहीं रोकना है, वरना recipe में एग का फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। अच्छी तरीके से हमारा एग और मसाला मिक्स हो चुका है। अच्छी तरीके से मिक्स होने के बाद हमें उसमें राइस डाल देना है। राइस को भी हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है। राइस को एग और मसाले के साथ हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करते रहना है। जिस तरीके से आपको वीडियो में दिख रहा है कंटिन्यू मैं मिक्स कर रही हूँ, उसी तरीके से आपको भी कंटिन्यू मिक्स करते रहना है। इस recipe को हम जितना अच्छी तरीके से भूनेंगे हमारी recipe उतनी ही ज़्यादा अच्छी तरीके से बन के रेडी होगी। एक बार इस recipe को ज़रूर बनाइएगा, यकीन मानिए फ्रेंड्स हर बार आप इस recipe को बनाकर खाना पसंद करेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। हमें चावलों को बिल्कुल भी ढकना नहीं है, वरना हमारे चावल काफ़ी ज़्यादा नरम हो जाएंगे, जो खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। इस recipe को आपको कहीं पर भी एक भी बार नहीं ढकना है, आपको हाई फ्लेम पर इस recipe को बनाना है।
फाइनली हमारी सुपर टेस्टी recipe बनकर रेडी हो गई है। यकीन माने फ्रेंड्स, ये खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है, आप फ्राइड राइस खाना भूल जाओगे। एक बार आप मेरे बोलने पर इस recipe को ज़रूर से बनाकर खाइएगा, आप बार बार बनाकर खाना पसंद करेंगे। अगर आपको मेरी recipe थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो please please like, share and subscribe my channel.